हेलो एवरीबॉडी, आज का जो हमारा सेशन है वो NEWS PAPER READING का है। एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और ये जो आर्टिकल है वो बेरूत में हुए धमाके को लेकर है। बेरूत में एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ और जिसकी वजह से डेढ़ सौ के आसपास लोगों की जान गई और चार हज़ार के आसपास लोग जो है घायल हुए। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़ा विस्फोट था ये और इतना भयानक था, इतना ज़्यादा भयानक था कि आप इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते हो। कई सारे वीडियोस वायरल हुए थे तो उनके थ्रू आप देखे होंगे कि किस तरह का ये explosion था, ये जो ब्लास्ट था ये किस तरह का था। तो आर्टिकल थोड़ा बढ़िया लेवल का है, तो अगर आप बिगिनर्स हो तो आप ये समझ लो कि उससे थोड़ा सा ऊपर लेवल का है, ठीक है। तो सेशन को पूरा आखिरी तक देखना, बहुत ही गजब लिखा गया है, बहुत ही अच्छे अच्छे वर्ड्स यूज हुए हैं, तो पूरा सेशन आखिरी तक देखना। वीडियो के आखिरी में आपको एक क्विज भी मिलेगा, वो क्विज आप तभी फिल कर पाओगे जब पूरा सेशन देखोगे, ठीक है। तो पूरा सेशन बहुत फ्रूटफुल होने वाला है, थोड़ा बड़ा सेशन होने वाला है, इसलिए पूरे सेशन को बहुत आराम आराम से समझना, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। आ जाओ, देखो क्या लिखा हुआ है पहली लाइन, बेरूत बैटर्ड। जो बेरूत है वो ध्वस्त हो चुका है। वर्ड लिखा हुआ है बैटर। बैटर का मतलब क्या होता है? बैटर का मतलब होता है एक तरह से प्रहार करना, चोट पहुंचाना, ठीक है। हवा के जो थपेड़े होते हैं ना, जब दरवाजे पे लगेंगे तो बोला जाएगा जो हवा के थपेड़े हैं, मतलब जो हवा आ रही है वो क्या कर रही है, बैटर कर रही है, चट्टानों पे पड़ रही है, पानी की चीज, पानी की बौछार जब चट्टानों पे पड़ती है तो आप बोलोगे कि वो बैटर कर रही है। बैटर मतलब पीटना एक तरह से। तो बेरूत बैटर हो जाता है, बैटर्ड मतलब ध्वस्त हो चुका है बेरूत। ब्लास्ट जो है वो स्थिति को खराब कर देता है, वर्सेन कर देना। वर्सेन का मतलब add fuel to fire, comment box में लिखकर बताओ एड फ्यूल टू फायर, ठीक है ना। तो ब्लास्ट जो है वो वर्सेन कर देता है, स्थिति को खराब कर देता है lebanon की सिचुएशन को। जो lebanon है जिसकी राजधानी है बेरूत, उसकी स्थिति को। ए, जैसा कि ये जो lebanon है इसी के लिए प्रोनाउन लगा दिया इट, फाइट करता है पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और हेल्थ इमरजेंसी से। वास्तव में जो ये lebanon जगह है, यानी कि जो lebanon देश है, ये केवल एक समस्या से नहीं जूझ रहा था, ये ऑलरेडी बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहा था और इसमें ये ब्लास्ट आया तो इस ब्लास्ट ने क्या कर दिया, सिचुएशन को और खराब कर दिया। क्लियर है? आगे आ जाओ, बहुत बढ़िया लिखा हुआ है, फिर बोल रहा हूं मैं। और वीडियो अच्छा लगे तो एक बार शेयर जरूर कर देना। जो भी लोग, अ, रीडिंग में इंटरेस्टेड हो, जो भी लोग थोड़ा बहुत समझते हो कि रीडिंग इंप्रूव कर सकता है आपके इंग्लिश को, तो ये उन्हीं के लिए, सभी के लिए नहीं है ये। देखो, द डेवास्टेटिंग ब्लास्ट, तो ब्लास्ट और कैसा ब्लास्ट, डेवास्टेटिंग। डेवास्टेट करने का मतलब होता है एक तो किसी को डिस्ट्रॉय कर देना और दूसरा किसी को शॉक और अपसेट कर देना। मान लो कोई आपका बहुत करीबी चला गया तो आप उस समय क्या होगे, यू आर शॉक्ड, है ना, यू विल बी शॉक्ड, तो आपको शॉक कर दिया जाएगा, यू, आप शॉक्ड हो गए। तो उस सिचुएशन को देखकर, उस कंडीशन में आप बोलोगे आई एम डिवास्टेटेड, ठीक है ना। ये डिवास्टेटिंग न्यूज है। न्यूज कैसी है, डिवास्टेटिंग, प्रेजेंट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है। समझ में आ रही है सारी बातें। तो ब्लास्ट, कैसा ब्लास्ट, डिवास्टेटिंग ब्लास्ट, शॉक कर देने वाला blast. In central Beirut on Tuesday, मंगलवार को, दैट किल्ड, जिसने मार दिया 135 पीपल एंड वुंडेड, और घायल कर दिया 4000, 4000 लोगों को।
वो ब्लास्ट, ये हमारा मेन सब्जेक्ट है, ठीक है। वो blast has once again turn the spotlight, उसने एक बार फिर से स्पॉटलाइट ला के रख दिया है ऑन अ सिटी, एक शहर पर, that had in the past survived, जिसने पास्ट में सर्वाइव किया है सिविल वॉर्स को, सेक्टेरियन वायलेंस को, फॉरेन इंटरवेंशंस को और टेररिस्ट अटैक्स को। एक बार फिर से सुनो ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ। जो ये डेवास्टेटिंग ब्लास्ट था सेंट्रल बेरूत में मंगलवार को, जिसने मार दिया, that killed, वो ब्लास्ट ने क्या किया, जिसने मार दिया 135 लोगों को और घायल कर दिया 4000 को, उस ब्लास्ट ने has once again turn the spotlight, उसने एक बार फिर से स्पॉटलाइट को क्या कर दिया, टर्न कर दिया, मतलब एक बार फिर से उस तरफ लोगों का ध्यान ला दिया है ऑन अ सिटी, एक शहर पे, that had in the past, जिसने पास्ट में सर्वाइव कर लिया सिविल वॉर्स को, सेक्टेरियन वायलेंस। सेक्टेरियन वायलेंस मतलब एक खास वर्ग के लिए जो हिंसा होती है, खास वर्ग को लेकर कट्टरता वाली हिंसा होती है, that is called sectarian violence, क्योंकि सेक्टेरियनिज्म का मतलब होता है एक खास वर्ग के लिए कट्टरता। फॉरेन इंटरवेंशन, जो विदेशी इंटरवेंशन रहे हैं उनमें मध्यस्थताएं नहीं है जिनमें आकर आपने अपनी टांग अड़ाई है, टेररिस्ट अटैक्स रहे हैं, इन सबसे। आगे देखो, वाइल जबकि there is no dearth of conspiracy theories, जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, जो षड्यंत्र रचने वाली बातें हैं, उनकी कमी नहीं है कि ये जो lebanon में धमाका हुआ है हो सकता है इन्होंने किया होगा, इन्होंने, इसकी कोई कमी नहीं है। द इनिशियल असेसमेंट, जो शुरुआती मूल्यांकन है ऑफ द गवर्नमेंट, सरकार का, is that, वो ये है कि the blast was caused by, जो ब्लास्ट था वो किस वजह से हुआ था, तो by the detonation of more than 2700 tons of ammonium nitrate. बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोसिव होता है ये अमोनियम नाइट्रेट, है ना। तो उस 2700 टन्स का जो अमोनियम नाइट्रेट था उससे भी ज़्यादा उसके डिटोनेशन से, यानी कि उसके explosion से, उसके विस्फोट से, दैट हैड बीन स्टोर, कौन सा अमोनियम नाइट्रेट, तो वो अमोनियम नाइट्रेट जो स्टोर था in a warehouse, warehouse मतलब जहाँ पे गोदाम, जहाँ पे ये सब रखा जाता है, at the beirut port, Beirut के पोर्ट पर, आफ्टर इट वाज कॉन्फिस्केटेड, किसके बाद, जब इसको कॉन्फिस्केट किया गया था, कॉन्फिस्केट का मतलब होता है कानूनी तौर पे जब्त करना, फ्रॉम ए कार्गो शिप, एक कार्गो शिप से 6 इयर्स अगो, 6 साल पहले। एक बार फिर सुनो, मतलब 6 साल पहले इसको कॉन्फिस्केट किया गया था, यानी कि जब्त किया गया था। कमेंट बॉक्स में इम्पाउंड का मतलब लिखकर बताओ, इम्पाउंड, ठीक है। अब देखो 6 साल पहले इसको जब्त किया गया था इस शिप को, अब ये अमोनियम नाइट्रेट वहीं पे ले आके रख दिया गया था, किसी वजह से रख दिया गया होगा, ठीक है ना। तो ये वहां पे जब्त किया गया, फिर इसको वहीं पे रख दिया गया उस पोर्ट में, और ये 6 साल से वहीं पड़ा रहा, है ना, और अब जाके विस्फोट हुआ। तो ये बात समझ में आ गई, एक बार फिर सुन लो।
कमी नहीं है कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज की, फिर भी जो इनिशियल असेसमेंट है सरकार का वो ये है कि जो ब्लास्ट था वो कारण बना था explosion के कारण 2700 टन से भी ज़्यादा एमोनियम नाइट्रेट के, जिसको रखा गया था वेयर हाउस में बेरूत में, beirut port पे। आफ्टर के बाद जब इसको कॉन्फिस्केट कर लिया गया था एक कार्गो शिप से छः साल पहले। I think सबको समझ में आ रहा होगा। आगे देखो, मैं फिर बोल दे रहा हूँ, ये इसको एंजॉय वही लोग कर पाएंगे जो इंग्लिश पढ़ना और समझना जिनको अच्छा लगता हो, ठीक है। देखो ऑफिशियल्स कहते हैं the initial explosion ignited a fire, उसने आग लगा दी, इग्नाइट कर दिया। मेरे पिताजी ने मुझे बहुत डांट लगाई और इसकी वजह से मेरे अंदर बहुत गुस्सा भड़क उठा। तो उनके वर्ड्स ने मेरे अंदर इग्नाइट कर दिया क्या, एंगर, गुस्सा। सेंस देखा आपने इग्नाइट को कैसे और यूज कर लिया। इग्नाइट का मतलब होता है टू मेक समथिंग बर्न या टू बर्न, मतलब जलाना या किसी चीज को जला देना, ठीक है ना, जलना या जलाना। तो ऑफिशियल्स बताते हैं कि जो इनिशियल explosion है उसने एक आग इग्नाइट किया, लगा दिया। वाइल द सेकेंड वन, जो दूसरा वाला था, वॉज मोर डिवास्टेटिंग, वो और भी ज्यादा डिवास्टेटिंग था, with a mushroom cloud of smoke. किसके साथ, मतलब इतना डिवास्टेटिंग था कि हवा में आपने देखे होंगे वीडियो कि कैसे बादल बन गए थे बिल्कुल धुएं के, तो वही लिखा गया है with a mushroom cloud of smoke and fire, और जो आग था, इन दोनों ने क्या कर लिया था, कैपिटल्स स्काईलाइन, कैपिटल्स स्काईलाइन मतलब कैपिटल की जो ऊंची ऊंची इमारतें थी उनको बोला जा रहा है, उन, उनको क्या कर दिया था, ढक लिया था। एंड it's shock waves, और जो इसकी बहुत, अ, दहला देने वाली तरंगे थी, battering buildings across the city, batter करते हुए बिल्डिंग्स को अक्रॉस द सिटी मतलब पूरे शहर में, एंड वुंडिंग थाउजेंड्स, और वुंड करते हुए, घायल करते हुए हजारों को। क्लियर है? आगे देखो, officials have said, present perfect tense है, ऑफिशियल्स ने कहा they would investigate any potential terror angle, अगर कोई भी इस तरह की संभावना होगी, पोटेंशियल टेरर एंगल मतलब कोई भी संभावना बनती है इस तरह की टेरर के आतंकी हमले की, तो वो उसकी जांच करेंगे। वाइल जबकि prime minister Hassan Diab has promise, उन्होंने प्रॉमिस किया है, परफेक्ट टेंस है एक बार फिर से, टू ब्रिंग, ले आने के लिए all those responsible for this catastrophe, कि जो लोग भी इस कैटास्ट्रोफ के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, जो लोग भी इस आपदा, इस विपत्ति के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, इस क्लैमिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, टू जस्टिस, कि उनको लाके कटघरे में खड़े कर देंगे। United State President Donald Trump has called it an attack, उन्होंने इसे अटैक कहा। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से अपनी ही भाषा में इसको बोला कि ये तो आक्रमण है, अटैक है। जो मैग्नीट्यूड था इस ब्लास्ट का और जो लेवल था इस डिस्ट्रक्शन का जो इसने कॉज किया, एक बार फिर तो क्या लिखा गया है, the magnitude of the blast, जो ब्लास्ट का मैग्नीट्यूड था, and the level of the destruction, और जो डिस्ट्रक्शन का, जो तबाही का लेवल था, इट दैट इट कॉज, जो इसने कॉज किया, जो इसने बनाया, जो इसने कारण किया, in one of the busiest areas, One of the busiest area, जो सबसे ज़्यादा बिजी एरिया होते हैं उनमें से एक, of the capital city, capital city में से, वो ये जो मैग्नीट्यूड था और ये जो लेवल था वो सजेस्ट करता है, यहाँ पे ये मेन वर्ब लिखा हुआ है, सजेस्ट करता है दैट की the casualties could be higher, ये जो कैजुअलिटीज हुई हैं, जो यहाँ पे नुकसान हुआ है वो और भी ज़्यादा हो सकता है। बेरूत का जो हेल्थ केयर सिस्टम है स्ट्रगल करते हुए फाइट द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, तो वो ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहा है, लड़ रहा है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से, इज ऑलरेडी स्ट्रेच, वो पहले ही क्या हो चुका है, स्ट्रेच कर चुका है, मतलब उसकी मतलब हालत खराब है। स्ट्रेच करने का मतलब हाथ पांव फैलाना, तो उसके हाथ पांव पहले ही फैल चुके हैं इस सेंस में। एक बार फिर से देखो, पूरा मैं बोल रहा हूँ, जो मैग्नीट्यूड था ब्लास्ट का और जो लेवल था डिस्ट्रक्शन का, इट कॉज जो इसने कॉज किया in one of the busiest areas, one of the busiest area of the capital city, capital city के one of the busiest area में से वो ये जो मैग्नीट्यूड और लेवल है वो सजेस्ट करता है, वो बताता है कि जो कैजुअलिटीज हैं वो और बढ़ सकती हैं। बेरूत का जो हेल्थ केयर सिस्टम है संघर्ष करते हुए to fight the COVID nineteen pandemic, COVID nineteen से लड़ते हुए, वो सिस्टम इज ऑलरेडी स्ट्रेच, वो पहले ही फैल चुका है, पसर चुका है। Coping with the aftermath of the blast, aftermath का मतलब जब कोई वार होता है, कोई एक्सीडेंट होता है, तो उसके बाद का जो टाइम पीरियड है, मान लो कोई वार हुआ तो उसके बाद का जो टाइम पीरियड होता है ना, महाभारत के बाद का, मान लो महाभारत हुआ और महाभारत के बाद का जो टाइम पीरियड था उसके परिणाम थे, दैट इज कॉल्ड आफ्टरमैथ। तो उसी तरह एक ब्लास्ट हुआ तो इस ब्लास्ट के बाद का जो टाइम पीरियड था और जो इसके परिणाम थे, तो दैट इज कॉल्ड आफ्टरमैथ। तो कोपिंग विथ, निपटते हुए, the aftermath of the blast, blast के आफ्टरमैथ से, itself would be an uphill task. देखो बहुत बढ़िया लिखा गया है, निपटते हुए aftermath of the blast, blast के आफ्टरमैथ से, इटसेल्फ अपने आप में ही, वुड बी होगा एन अपहिल टास्क, एक बहुत कठिन कार्य। जो निपटना है ना ये ब्लास्ट के आफ्टरमैथ से, मतलब ये जो ब्लास्ट हो चुका है और इसके बाद का जो टाइम पीरियड है और जो इसके परिणाम है उससे निपटना, कोप विथ करना, इटसेल्फ अपने आप में वुड बी होगा an uphill task for the country's beleaguered government, country के गवर्नमेंट के लिए। और कैसी सरकार, बीलीगर्ड, बीलीगर्ड मतलब घिरी हुई, जो आलोचनाओं से घिरी हुई है, ऑलरेडी उस पर बहुत सारी बातें हो रही हैं, उस सरकार के बारे में बहुत सारे क्रिटिसिज्म चल रहे हैं, तो इसीलिए बोला जाएगा बिलीगर्ड। बिलीगर्ड का मतलब घिरा हुआ, अपने दुश्मनों से, अपने आलोच-, आलोचनाकर्ताओं से, अपने क्रिटिसिज्म करने वालों से, इस तरह से। आगे देखो, आगे लिखा है the blast could not have come at a worse time for lebanon. ये जो ब्लास्ट है could have plus V three, जैसे you could have done this, तो आप ये काम कर सकते थे, you could have shared this, तो आप इस वीडियो को शेयर कर सकते थे, बट आपने नहीं किया। मान लो आज के दो साल बाद मैं आपसे मिल रहा हूँ और मैं आपसे बोल रहा हूँ यार तुम्हें उस टाइम पे वीडियो शेयर करने चाहिए थे, तो यू कुड हैव शेयर्ड, है ना, ऐसे बोलना चाहिए। कोई काम पास्ट में नहीं हुआ है और तब आप बोल रहे हो तो could have plus V three. तो ये जो ब्लास्ट है could not have come at a worse time, ये इससे खराब समय पे नहीं आ सकता था, मतलब जिस टाइम पे आया है इससे खराब समय पे नहीं आ सकता था lebanon के लिए।
हाल के सालों में, इन रिसेंट ईयर्स, ये जो lebanon है इसके लिए इट लगा हुआ है, it has been battling, battle करता हुआ, बैटल मतलब संघर्ष करना, विथ वन क्राइसिस और अनदर, एक नहीं तो एक अन्य, दूसरे से ये लगातार, एक समस्या नहीं तो दूसरी समस्या से लगातार ये जूझता रहा है। डैश देके बताया जा रहा है, बी इट पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी, चाहे ये पॉलिटिकल, अ, एक तरह से अ-, अस्थायित्व हो, इनस्टेबिलिटी हो, अ क्रम्बलिंग इकोनॉमी हो, टूटी हुई इकोनॉमी, और द पेंडेमिक या फिर पेंडेमिक हो। मैसिव स्ट्रीट प्रोटेस्ट, जो भारी स्ट्रीट प्रोटेस्ट रहे हैं, that broke out in Beirut, जो बेरूत में ब्रोक आउट करके, ब्रेकआउट का मतलब फैलना, बीमारी का, हिंसा का, प्रोटेस्ट का, आग का, इन सब के फैलने के लिए फ्रेजल वर्ब यूज करते हो ब्रेकआउट। एक बार फिर देखो, मैसिव स्ट्रीट प्रोटेस्ट, बहुत भारी जो स्ट्रीट प्रोटेस्ट थे, that broke out in Beirut and elsewhere, जो बोरू-, बेरूत और अन्य जगहों पर फैल गए, लास्ट ईयर, पिछले साल, अगेंस्ट करप्शन, करप्शन के खिलाफ, and the government's inability to provide even basic service to citizens, और गवर्नमेंट की जो अयोग्यता थी प्रोवाइड करने के लिए यहाँ तक कि जो बेसिक सर्विसेज हैं नागरिकों को, इस सब में। देखो एक बार कैसे लिखा है, massive street protest that broke out in Beirut, जो बेरूत में फैल गया, एंड एल्सवेयर और अन्य जगह, लास्ट ईयर पिछले साल, अगेंस्ट करप्शन, करप्शन के खिलाफ, और किसी खिलाफ, सरकार की अयोग्यता के खिलाफ। क्यों फैल गया? सरकार की अयोग्यता, किस चीज में अयोग्यता? प्रोवाइड करने में। क्या प्रोवाइड करने में? इवन बेसिक सर्विसेज, किसको प्रोवाइड करने में? नागरिकों को। कॉमा, इन सब चीजों ने पैरालाइज कर दिया और भी अपंग बना दिया गवर्नेंस को फर्दर आगे चल के, लीडिंग टू, और लेके गया प्राइम मिनिस्टर साद हरीरीज रेजिग्नेशन। तो जो भी ये पूर्व प्रधानमंत्री थे उनके रेजिग्नेशन की तरफ ये लेकर चला गया। The new government's immediate priority, जो नई सरकार थी उसकी तुरंत की प्रियोरिटी हो गई, वॉज वो थी टू फिक्स द इकोनॉमी, कि वो इकोनॉमी को फिक्स करें, यानी कि जो समस्या है इसको खत्म करें। बट लेकिन the economy is still in free fall. Free fall का मतलब खराब स्थिति में, डूबने वाली स्थिति में। तो ये जो इकोनॉमी है वो अभी भी किस सिचुएशन में, फ्री फॉल वाली सिचुएशन में, मतलब डूबने वाली सिचुएशन में, अभी भी वो डूब रही है, खराब हो रही है, वो खत्म हो जाएगी, यानी कि टूट जाएगी, इस तरह का। प्राइजेज ऑफ इसेंशियल गुड्स, जो भी जरूरी आवश्यक सामान है, इसेंशियल मतलब आवश्यक, गुड्स सामान है, आर हाई, वो अभी भी क्या है, हाई है। फॉरेन करेंसी इज स्कैर्स, जो फॉरेन करेंसी है वो बहुत ही अल्प है, स्कैर्स का मतलब होना बहुत ही अल्प होना। And GDP is expected to contract 12% this year, और जीडीपी है उसके बारे में ये उम्मीद की जाती है कि वो कंट्रैक्ट कर जाएगी, मतलब वो आ जाएगी किस पर, 12% पे इस साल, कम होते हुए, according to the IMF, International Monetary Fund. Comment box में आईएमएफ का कार्यालय लिखकर बताओ, ठीक है, ऐसे ही पूछ लिया मैंने। आगे देखो, बहुत बढ़िया, बहुत ही प्यारा वर्ड आया है। अगर आप ये सेशन अभी तक देख रहे हो तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। I hope कि आप कुछ ना कुछ सीख रहे होगे। देखो लिखा हुआ है rendered hundred of thousands homeless. ये जो रेंडर्ड वर्ड लिखा है ना, ये आपको जब भी तूफान, जब भी कोई ब्लास्ट, जब भी कोई इस तरह की घटना होगी या जैसे कोविड नाइन्टीन अभी चारों तरफ फैला हुआ, तो ये वर्ड बहुत बार देखने को मिला होगा। और मेरे से अगर आप पढ़े होगे तो पहले मैंने कहीं ना कहीं ये वर्ड जरूर बता रखा होगा। रेंडर का मतलब होता है एक सिचुएशन से उठाकर दूसरे सिचुएशन में कर देना। देखो कैसे, it has rendered hundreds of thousands homeless. Hundreds of thousands का मतलब बहुत सारे लोगों को इसने क्या कर दिया, होमलेस कर दिया। रेंडर होमलेस मतलब एक सिचुएशन से उठाकर दूसरे सिचुएशन में। तो पहले होमलेस नहीं थे, अब कहां कर दिया, होमलेस कर दिया। कोविड नाइनटीन पेंडेमिक ने रेंडर कर दिया हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स को जॉबलेस। तो बहुत सारे लोगों को क्या कर दिया, जॉबलेस सिचुएशन में लाकर रख दिया। And would deepen the country's economy woes, और वो गहरा कर देगा, डीपेन कर देगा। डीपेन वर्ब है, डीप एडजेक्टिव है। कई बार एडजेक्टिव में ईएन लगा के आप वर्ब भी बनाते हो, डीपेन, हार्डेन, सॉफेन, ठीक है ना, इस तरह से। तो देखो एंड वुड डीपेन, और गहरा कर देगा the countries economic woes, country की इकोनॉमिक समस्याओं को। देखो वो तो एक अनकाउंटेबल नाउन है वैसे तो, ठीक है ना, वो एक अनकाउंटेबल नाउन है, बट जब आप बहुत सारी समस्याओं को दिखाते हो तो वूज, ठीक है। वो बिटाइड, कमेंट बॉक्स में इसका मतलब लिखकर बताओ, बहुत बढ़िया वर्ड है वो बिटाइड, ठीक है। अगर नहीं समझ में आ रहा तो फिर से लिख दे रहा हूँ, वो बिटाइड, अब समझ में आ रहा होगा, B E T I D, paraphrase है, पहले आया हुआ है, बताओ। तो कंट्री की इकोनॉमिक समस्याओं को एज, जैसा कि one of its main ports, जो उनमें से उनके जो पोर्ट्स हैं उनमें से एक, one of plus plural noun, one of its main ports has been destroy, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। The immediate focus, जो तुरंत का फोकस होना चाहिए, should be, वो होना चाहिए। देखो बी मेन वर्ब है यहाँ पे, है ना, should model है और मॉडल के साथ प्योर फॉर्म चाहिए होती है, तो देखो ये लिखा हुआ है should main verb, you should go, तो should plus go. उसी तरह should be, तो बी का मतलब होना, तो इमीडिएट फोकस होना चाहिए, should be on rescuing, rescue करने के लिए the wounded and जो भी घायल है उनको, and getting the city back on its feet, और सिटी को अपने कदमों पर लाकर खड़ा करने में। Other countries in the region, region में जो अन्य देश हैं, as well as international institutions, और जो भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, should offer help, उनको हेल्प ऑफर करना चाहिए टू बेरूत, बेरूत को, to withstand this moment of catastrophe. तो ये जो कैटास्ट्रोफ वाली सिचुएशन है, पल है, उसके साथ खड़े होने के लिए, उसका सामना करने के लिए। तो I hope कि आप इस छोटे से सेशन में कुछ सीख पाए होगे। अगर सेशन बढ़िया लगा हो तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना, है ना, कि आपने कुछ सीखा, आपको कुछ अच्छा लगा, तो वो चीज़ और एनर्जी देगी मुझे कि मैं और अच्छे सेशन लेकर आऊँ। अब आपके लिए वो क्विज वाला पार्ट है, इसको आप खुद से फिल करना। पता है क्यों? क्योंकि जब आप खुद से फिल करोगे तो आप वो कॉन्टेक्स्ट समझ जाओगे। तो मुझे पता है जो लोग देखेंगे वो फिल करेंगे, जो नहीं देखेंगे तो उनको जरूरत ही नहीं है। और ये सारे आंसर्स पीछे थे, बट जब आप खुद से फिल करोगे, मैं एक बता दे रहा हूँ, जैसे मान लो the dash blast in central Beirut, तो सेंट्रल बेरूत में कैसा ब्लास्ट हुआ था सर? बहुत ही दहला देने वाला, शॉक कर देने वाला सर, डेवास्टेटिंग। आगे समझ में आप कैसे फिल करना है इन सभी को। There is no dash of conspiracy, तो जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज थी उनकी क्या नहीं थी, कमी नहीं थी, तो क्या लिखोगे? There is no dearth of. समझ आ गया? तो इससे आप इसके यूजेस भी कर पाओगे। तो जो लोग अभी तक सेशन पूरा पढ़ के आए होंगे वो इसको फिल कर पाओगे, ठीक है। तो इसको फिल करो और आज के लिए इतना ही है। वीडियो अच्छा लगे तो एक बार शेयर कर देना। नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।